बहुत हुआ आराम, रोहित सेना ने बजा दी है बांग्लादेश के खिलाफ युद्ध की रणभेरी। गुरु गंभीर के साथ Chennai में लगाया है डेरा। तो आखिर कौन कौन से खिलाड़ी बांग्लादेश की धज्जियां उड़ाने के लिए Chennai पहुंच चुके हैं? कब से खेली जाएगी ये रोमांचक टेस्ट सीरीज? कब से शुरू होगा प्रैक्टिस मैच का घमासान? क्या विराट कोहली भी आ गए हैं लंदन से वापस? ये सब कुछ जानने के लिए हमारे साथ अंत तक बने रहिए, लेकिन उससे पहले हमारे इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों, 40 दिनों के लंबे ब्रेक के बाद आखिरकार भारतीय क्रिकेट प्रेमियों का इंतजार खत्म होने जा रहा है। कप्तान रोहित शर्मा और कोच गौतम गंभीर के नेतृत्व में भारतीय क्रिकेट टीम 13 सितंबर को Chennai पहुंच चुकी है। Chennai में टीम इंडिया को बांग्लादेश के खिलाफ पहला टेस्ट मैच खेलना है। दोनों टीमों के बीच ये मुकाबला 19 सितंबर से खेला जाएगा। टीम इंडिया के कई मुख्य खिलाड़ी लंबे समय बाद मैदान पर उतरेंगे और सबसे खास बात तो ये है कि टीम इंडिया की आन बान और शान विराट कोहली भी लंदन से वापस आ चुके हैं। इसके अलावा बॉलिंग कोच मॉर्ने मार्कल भी टीम मीटिंग में दिखाई दिए। ऐसे में टीम इंडिया की टेस्ट सीरीज के लिए तैयारी बुलेट ट्रेन की रफ्तार से अब शुरू हो चुकी है। आपको बता दें कि टीम इंडिया अपना आखिरी टेस्ट मैच 5 महीने पहले इंग्लैंड के खिलाफ खेलने मैदान पर उतरी थी। इसके बाद भारतीय टीम लगातार लिमिटेड ओवरों का क्रिकेट खेल रही है। ऐसे में बांग्लादेश से टीम इंडिया को घर में बड़ी चुनौती मिल सकती है। वहीं बांग्लादेश ने हाल ही में पाकिस्तान को उसके घर में बुरी तरह से हराया है। ऐसे में उसका कॉन्फिडेंस आसमान छू रहा है। ऐसे में टीम इंडिया बांग्लादेश को हल्के में बिल्कुल भी नहीं ले सकती है। वहीं दूसरी तरफ टीम इंडिया भी कमर कस चुकी है। रोहित शर्मा टेस्ट टीम की कप्तानी करना जारी रखेंगे। तेज गेंदबाज आकाशदीप और यश दयाल को पहली बार टीम में शामिल किया गया है, जबकि तेज तर्रार विकेटकीपर बल्लेबाज ऋषभ पंत दिसंबर 2022 में अपनी जानलेवा दुर्घटना के बाद पहली बार टेस्ट क्रिकेट में लौटे हैं, जबकि विराट कोहली भी इसी साल जनवरी में दक्षिण अफ्रीका दौरे के दौरान भारत के लिए खेलने के बाद पहली बार टेस्ट फॉर्मेट में वापसी करेंगे। वो अपने बेटे अकाय के जन्म के कारण इंग्लैंड के खिलाफ भारत की घरेलू टेस्ट सीरीज से चूक गए थे। उसके बाद से वो T20 विश्व कप और श्रीलंका दौरे में निराशाजनक प्रदर्शन कर चुके हैं और अपनी शानदार फॉर्म को वापस पाने के लिए वापस लौटने के लिए उत्सुक होंगे। उनके अलावा राहुल द्रविड़ के बाद टीम इंडिया के मुख्य कोच बने गौतम गंभीर के नेतृत्व वाला ये पहला टेस्ट मैच होगा। प्रैक्टिस शुरू होने से पहले कोच गौतम गंभीर ने सबसे पहले उनको सपोर्ट स्टाफ के साथ बातचीत की। इस दौरान सहायक कोच अभिषेक नायर ने भी टीम इंडिया के खिलाड़ियों और कोचिंग स्टाफ को ब्रीफ किया। टीम इंडिया के लगभग सभी नए सपोर्ट स्टाफ के लिए टेस्ट मैचों की ये पहली चुनौती होगी। साउथ अफ्रीका के पूर्व दिग्गज तेज गेंदबाज मॉर्ने मॉर्कल के साथ टीम इंडिया में बॉलिंग कोच के रूप में जुड़ चुके हैं। हालांकि अभी पूरी टीम इंडिया एक साथ नहीं आ पाई है। बांग्लादेश के खिलाफ टेस्ट सीरीज के लिए कुछ खिलाड़ी टीम इंडिया के साथ बाद में जुड़ेंगे। सरफराज खान जैसे खिलाड़ी फिलहाल दिलीप ट्रॉफी में खेल रहे हैं, उनका नाम टेस्ट सीरीज के लिए आया है। वहीं दिलीप ट्रॉफी में ही खेलने वाले ऋषभ पंत जैसे खिलाड़ी स्क्वाड से जुड़ चुके हैं। ये सीरीज जितना टीम इंडिया के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये सीरीज वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप 2025 का हिस्सा है। भारत WTC points table में 68.52% अंक लेकर टॉप पर है, जबकि ऑस्ट्रेलिया 62.52% अंक के साथ दूसरे स्थान पर है। बांग्लादेश बांग्लादेश 45.83% अंक लेकर चौथे स्थान पर है। ऐसे में टीम इंडिया बांग्लादेश को हराकर टॉप पर बरकरार रहना चाहती है, तो वहीं बांग्लादेश अपनी पोजीशन सुधारने के लिए कोई कमी नहीं छोड़ेगी। तो दोस्तों, अब आपको क्या लगता है कि इंडिया और बांग्लादेश के बीच खेले जाने वाले पहले टेस्ट मैच में कौन सा खिलाड़ी शतक लगा पाएगा? रोहित शर्मा, विराट कोहली, ऋषभ पंत या फिर कोई और? अपनी कीमती राय हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा और ऐसी ही शानदार खबरों के लिए हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।